क्या आप जानते हैं सुतुर मुर्ग का एक अंडा 24 मुर्ग के अंडे के बराबर होती है भोजन को पचाने के लिए सुतुर मुर्ग कंकन और रित खाते हैं वो अपने पेट में एक किलो रेत और कंकन लेकर चलते हैं कंकन और रिद भोजन को बहतर ढंग से तोड़ने और पीछने में मदद करती है सुतुर मुर्ग की चर्बी से लगभग 6 लिटर तिल निकलता है जो बालो तोचा भुदर नाखुन के लिए अतनत लाबकारी होता है सुमालिया में मना जाता है कि सुतुर मुर्ग की सेबन से एड्स और डाइवेडिस सी ठीक हो जाती है संबोग के लिए तयार होने पर नर सुतुर मुर्ग के चोच और पैर का रंग लाल और गुलाबी हो जाता है वही मादा सुतुर मुर्ग के पंखों का रंग चांदी के रंग का हो जाता है सुतुर मुर्ग में पसीने की ग्रंथी नहीं होती